हम यह तो मानते हैं कि भगवान जो है सर्वशक्तिमान है लेकिन हम यह नहीं मानते हैं कि भगवान जो है सर्वग्यानी है सर्वग्याता है अगर मानते हैं तो हम भगवान से कुछ मांगते हैं क्यों भगवान यह कर दो वो कर दो वो कर दो हमारे पास तो बहुत सारा लंबा लिस्ट होता है और अगर भगवान ने कुछ हमारे मुतामिक नहीं किया तो हम क्या करते हैं भगवान को गाली देना शुरू करते हैं उनसे शिकायत करना शुरू करते हैं Actually, भगवान को सब पता है आपके लिए क्या सही है, क्या गलत है हो सकता है, हमें जो लगता है, हमारे लिए सही है वो गलत हो या फिर जो गलत लगता है, हो सकता है, वो सही हो हम खुद को उतना नहीं जानते, जितना भगवान हमें जानते है तो भगवान को अच्छे से पता है आपके साथ क्या करने से आप सुद्रोगे आपके साथ क्या करने से आपका भला होगा तो यही है भगवान की भक्ति उन पर भरोसा रखना पर विश्वास रखना, ऐसा विश्वास, इतना अटूट भरोसा, इतना अटूट विश्वास, कि जीवन में जो भी परिस्थितिया है, कभी भगवान पर से विश्वास ना टूटे, हमें भगवान पर ओर्डर देने के अवश्यकता नहीं है, भगवान हमारे दास नहीं है, भगवान हमारे मालिक है दास तो हम है अमके तो इसलिए जीवन में जो भी हो रहा है कभी शिकायत मत करना क्योंकि भगवान सरबग्यानी है और उन्हें पता है आपके लिए क्या सही है, क्या गलत है इसलिए जीवन में जो भी हो रहा है उसे स्विकार करना सेखो और भगवान पर बरुसा रखना सेखो